Manisha food kitchen में आप सबका स्वागत है। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में लाइक और बेल आइकन का बटन भी ज़रूर दबाएँ। आज बनाई है मैंने Besan wali Arabi ke patton ki sabji, बहुत ही टेस्टी बनी है। इसको बनाने के लिए यहाँ पर मैंने अरबी के पत्ते ले लिए हैं। यहाँ सबसे पहले इन पत्तों को धो लेंगे। यहाँ मैंने अरबी के पत्तों को धो लिया है और मैंने यहाँ पे लिया है चार पाँच कलियाँ लहसुन की, इनको पेस्ट बना लिया है कूट कर, और एक प्याज है उसको काट लिया है। सबसे पहले अरबी के पत्तों को मैंने सारे पत्तों को इकट्ठा कर लिया है। उसके बाद उनको हम पतले पतले टुकड़ों में काट लेंगे। अरबी के पत्ते कट चुके हैं, इनको एक थाली में डाल लेंगे। यहाँ पे मैंने लिया है आधी कटोरी बेसन, उसमें डालेंगे आधा चम्मच लाल मिर्च और आधा चम्मच डालेंगे धनिया पाउडर और आधा चम्मच डाल रही हूँ मैं हल्दी पाउडर और डालेंगे नमक स्वाद के अनुसार। सबसे पहले मसालों को मिक्स कर लेंगे बेसन के साथ। मसाले अच्छी तरह मिक्स हो चुके हैं। अब इस बेसन को हम अरबी के पत्तों के ऊपर डाल देंगे। थोड़ा थोड़ा मिक्स कर लें, उसके बाद सारा डाल देंगे। यहाँ मैंने एक कटोरी में पानी ले लिया है। अब इसके बेसन को थोड़ा थोड़ा पानी छिड़कते जाएँगे और इसको मिक्स करते जाएँगे अरबी के पत्ते और बेसन को, जिससे कि बेसन अरबी के पत्तों पर चिपक जाए। अरबी के पत्ते बिल्कुल ड्राई होते हैं, को धोने के बाद भी इनके अंदर पानी नहीं टिकता, इसलिए मैं इन पे थोड़ा थोड़ा पानी छिड़क कर बेसन को चिपका रही हूँ अरबी के पत्तों पर। अगर हम पालक लेते तो पालक पे, पालक के ऊपर तो बेसन आसानी से चिपक जाता है क्योंकि उसमें बहुत सारा पानी होता है। अब ऐसे ही मैं थोड़ा थोड़ा पानी डालती जाऊँगी और अरबी के पत्तों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे बेसन के साथ। जितनी ज़रूरत है मैं उतना पानी डाल रही हूँ, हमें ज़्यादा गीला नहीं करना है बेसन को। मिक्स करते जाएँगे बेसन के साथ अरबी के पत्तों को। यहाँ सारा बेसन और अरबी के पत्ते मिक्स हो चुके हैं। थाली पे भी जितना बेसन था उसको भी मैंने उसको भी हटा लिया है। अरबी के पत्तों पे चिपका लें उनको भी। इनको अलग कर लेंगे थोड़ा थोड़ा, इनको हिलाकर अरबी के पत्तों को। कहीं कहीं ज़्यादा बेसन लग रहा है।
जितना भी हाथ में मेरा बेसन लगा हुआ था, मैंने एक कटोरी में पानी के साथ उसको हटा लिया है। इसको हम बाद में सब्ज़ी में यूज़ करेंगे। अब कढ़ाई में मैंने डाल दिया एक बड़ा चम्मच तेल का, उसमें डाल दिया है आधा चम्मच जीरा। जब जीरा भुन जाएगा तो उसमें डाल देंगे कटा हुआ प्याज। प्याज को भून लेंगे और साथ में डाल देंगे लहसुन का पेस्ट। इसको भी प्याज के साथ भून लेंगे। प्याज भुनने के बाद इसमें डाल देंगे कटा हुआ टमाटर। या मैंने दो छोटे छोटे टमाटर लिए हैं। टमाटर को भी भून लें। इनको थोड़ी देर ढककर पका लें, जिससे कि टमाटर सॉफ्ट हो जाए। और उसमें डाल देंगे कश्मीरी लाल मिर्च और डाल देंगे एक चम्मच किचन किंग मसाला। मसालों को मिक्स कर लेंगे। अब इसमें डाल देंगे थोड़ा सा पानी। मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और टमाटर सॉफ्ट हो चुके हैं, इनको अच्छे से मैश कर लेंगे। और साथ में मैं बेसन वाला पानी भी डाल रही हूँ, जिससे हमारा अच्छा सा मसाला तैयार हो जाए। बेसन का पानी डालने से हमारी मसाला गाढ़ा गाढ़ा सा हो जाएगा। सारे टमाटर को मैश कर लेंगे। और मसाले को अच्छी तरह भून लें, जब तक कि मसाला तेल ना छोड़ दे। उसके बाद इसमें डाल देंगे दही। यहाँ मैंने एक बड़ा चम्मच डाला है दही का। इसको भी मिक्स कर लेंगे मसाले के साथ। और मसाले को जब तक भूनेंगे, जब तक कि मसाला तेल ना छोड़ दे, मसाले को अच्छी तरह पका लें। मसाला हमारा अच्छी तरह पक चुका है। अब इसमें डाल देंगे बेसन वाला अरबी के पत्ते। सारे पत्तों को डाल देंगे। अब इनको मसाले के साथ मिक्स कर ले। इनको मिक्स करते जाए, क्योंकि जैसे जैसे हमारा बेसन पकेगा, ये गाढ़ा होता चला जाएगा मसाला हमारा। इसको धीरे धीरे पकाते रहें और इसको मिक्स करते रहेंगे, जिससे कि पत्ते आपस में चिपके ना। इनको मैं पकाती भी जा रही हूँ, इनको अलग भी करती जा रही हूँ।
ऐसे हमारा बेसन पक जाएगा। इनको अच्छे से मिक्स कर लिया है। आप देख रहे हैं बेसन और वो अरबी के थोड़े थोड़े पक गए हैं। इनको मैंने अच्छी तरह मिक्स कर लिया है। साथ साथ में इनको अलग भी करती जा रही हूँ, जिससे कि पत्ते चिपके नहीं बेसन के साथ। जितना हमारा पलटे पे लगा हुआ है बेसन, इसको भी हटा लेंगे। अब इसको एक आधे मिनट के लिए और पका लेंगे, जिससे कि बेसन और अरबी के पत्ते हमारे अच्छी तरह पक जाएं, बेसन कच्चा ना रहे। बेसन हमारा अच्छी तरह पक चुका है। अब इसको मैं अच्छे से मिक्स कर रही हूँ और अलग-अलग कर रही हूँ अरबी के पत्तों को। अब हमारा बेसन अच्छी तरह पक चुका है तो आसानी से अलग हो जाएगा और तैयार हो चुकी है हमारी अरबी के पत्ते और बेसन की भुर्जी। बहुत ही खाने में टेस्टी बनी है।